हेलो दोस्तों मैं सोरो मलिक आप सभी का टोपिक स्टेड में सवागत करता हूँ दोस्तों रेले गुरूप डी का 9 अक्टूबर 3 सिप्ट का एकजाम हो चुका है बहुत सारी कोशेंस मुझे मिल गए हैं वो सब कुछ डिसकस कर रहे हैं इस वीडियो में बस आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा आपने सभी दोस्तों के साथ में सेयर करेगा और जो दोस्त अब दक चैनल साथ में नहीं जुड़े हैं तो नीचे रेड कल का बटन दबा करके बैल ऐकन को उन कर लिजेगा ताकि आपके पास लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन पहुँचते रहे हैं और देखे दोस्तों मैं अकैडमी के लर्निंग आप पर पड़ा रहा हूँ याँ पर मैंने बहुत सारी मैथ की वीडियो अपलोड की है अगर आपको वीडियो देखने हैं या अकैडमी का लर्निंग आप आपनोड करके वहाँ पर सोरमलिक सर्च करके आप मुझे फोलो कर स है मैं आपके लिए वीडियो बना देता हूँ बाकी बात इस वीडियो के एंड में करेंगे तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा तो यहां पर पहला कोशन था बांगलदेश के पीम पूछा गये थे तो से खसीना राइट आंसर हो जाएगा ठीक है यूपी क KCI Bank के CEO यहां पर संदीब बकसी राइट आंसर हो जाएगा और देखें दोस्तों यह तीनो सिफ्ट के कोशन है तो आप यह मत बूलेगा कि हमारी सिफ्ट में नहीं आता तो यह किसी के सिप्ट में आया था और किसी के सिप्ट में नहीं आता तो कि तीनो सिप्ट के जब एक 2017 से related question था तो यह नहीं पता किस field में पूछा गया था तो देख लीजेगा आप ठीक है next आपका पूछा गया था कि first mayor of India तो first mayor of India आपका हो जागा right answer हो जाएगा next आपका kind of GST तो three type की GST होती है आपका पूछा गया था ठीक है टमाटा का रंग लाल किसके कारण होता है तो like open right answer हो जाएगा काम देनू डेड़ी योजना किस राज्ये में चलाई गई थी या आपका UP में चलाई गई थी अकलेश यादव के जो CM थे उस टाइम पे ठीक है नेक्स्ट आपका था तमील नाड़ू के मुख्य मंत्री तो एड़ापती के पलन स्वामी right answer हो जाएगा नोक्या के CEO भी आपके पूछा गया था तो राजीव सूरी right answer हो जाएगा head of दूर दर्सन तो सुपीरिया साहू इसका right answer हो जाएगा महभुवा मुप्ति किस पार्टी से है तो यह आपका PDP इसका right answer हो जाएगा ठीक है तो यह कुछ questions है जो आपके लगतार पूछे जा रहे हैं यह repeat हो रहे हैं ठीक है कहीं कहीं बार पहले भी आ चुके हैं नेक्स्ट आपका बर्सिलोना में भारत के नई राजदूत कौन है तो यह इसका answer देखे मुझे नहीं पता है अगर आपको पता होगा तो राइट answer नीचे comment box में बताएगा पूणा पैक्ट कब हुआ था तो आपका 1932 में हुआ था यह question था आपका और अमीर खुसरों से भी related कोई question था exact question नहीं पता है दीके question कम है बट सारे real हैं बहुत सारे यहाँ पे YouTube पे fake questions प्रोवैड करा रहे हैं तो ऐसा यहाँ पे नहीं है जितने भी questions है सारे के सारे real हैं ब भी बिल्कुल ठीक है यहाँ पे एक question था रीतनी का देखे topic मैं वीडियो के end में discuss करूँगा पहले question देख लें जितने भी मिलें question था आपका कुछ paper कागज है और कुछ कागज धातू है तो यहाँ पे कुछ paper सबसे पहले आपने paper का वेंड डियाग्राम बनाया कुछ paper आप आपके धातू ही कागज भी paper नहीं होगे क्यूंकि कागज कुछ पेपर है पट सभी के सभी कागज इस condition में आपके paper होगे तो यह condition में हो जाएंगे तो यह दोनों ही गिलाथ हो जाएंगे ठीक है तो बोड रोंग हो जाएंगे आपके right answer हो ठीक है next आपका एक गराक ने दरजी को कपड़ा सीलने के लिए दिया देखे कथन निसकर्स का एक कोशन था एक बच्चे ने लिखवाया मुझे जल्दी जल्दी हो मैंने लिखा यहाँ पर बूल जा रहा है एक गराक ने दरजी को सील का नहीं दिया है और दरजी ने समय पर कारिया नहीं किया है तो बात वह यह तो यह राइट आंसर नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता कि आपका जो कथन दिया गया है उसमें से निसकर से निकाला गया है ठीक है डारेक्ट में तो आपका यह नहीं हो सकता दूसरा बोला है दर पर की अलग होती है बच्चा जो फॉन पर बताता है या फिर लिख के बताता है वह एक्जक्ट लेंग्वेज नहीं बता पाता है तो यह थोड़ा अलग भी हो सकता है या पर एक mirror image एक बच्चे ने बताई थी कि इस तरीकी से mirror image बनानी थी आपको तो दीके बहुत ही आसान सी mirror image इसमें कोई भी चेंज नहीं होगा बिलकुल एक्जक्ट आपको ऐसा का ऐसा ही है इधर बन जाएगा है तो इस तरीके से right answer हो जाएगा ठीक है बाकी तो तीनों shift के बेटी तो बेटी है ठीक है तो नीता का उस लड़की से क्या संब्द है आप थोड़ा सोच के देखिए खुद पे मतलब खुद की family में लेजाए नीता एक लड़की की तरफ को इसारा करते हुए कहती है कि यह मेरे पापा की बेटी यानि कि उसकी बेहन हो गई यह और यह और यह बेटी जो हुई पापा की पहले बेटी बोली ना पापा की बेटी यह दोनों बेहन हो गई ठीक है बेटी की बेटी तो यह क्या होगी इस बेटी की बेटी होगी तो यह ओबेसली बात है नीता की क्या हो जागी नीता की बुआ हो जागी तो नीता का उस लड़की से क्या क्या है भारत में शिक्सा की गुणवत्ता में सिर्द ही सुधार होगा तो यहाँ पर अगर देखे आप इस कथन को पढ़कर निसकर्स को पढ़कर कुछ यहाँ पर relation नहीं बन पा रहा है ठीक है यानि कि देखे जो भी आपके कथन statement conclusion वाले questions होते हैं उसमें statement पढ़ने के बाद में जो conclusion होता है वो conclusion उससे मतलब या तो question पूछे गया तो answer होना चाहिए या फिर उससे question नहीं पूछे गया तो उससे step आगे बात की गई होगी ठीक है conclusion में तो यहाँ पर बोला गया गुणवत्ता का एक मुल्य होता है भारत ने बहुत सी निदी शिक्सा के लिए निर्दारित की है बहुत सी निदी शिक्सा के लिए निर्दारित की है बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं बोला गया कि जल्दी या सिर्द ही सुधार होगा सिक्सा की गुणवत्ता में ठीक है तो ये भी कहना गलत होगा, सिर्फ ये बोला गया ना, सिर्फ निधी ही, तो ये नहीं होगा, क्योंकि और भी बहुत सारे factor होते हैं, जो बढ़ा सकते हैं, सिक्सकी गुणवत्त को, निधी ही ऐसा factor नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ और कुल, और कुछ ऐसे word use होते हैं कि जिससे particular वही कुछ काम कर पाएगा, तो कभी भी right नहीं हो सकता है, ठीक है, चलिए, कुछ condition में हो सकता है, अब condition आपको paper को देखकर ही पता चलेगी, next आप का है यहाँ पे, कुछ mobile calculator है, कुछ calculator pen है, कुछ pen scale है, तो यहाँ पर आपने क्या बनाया, mobile बनाया, ठीक है, पैन scale है, तो आपने कुछ pen को scale भी बना दिया, तो इस तरीके सा आपने पूरा बनाया, इसके बाद में आपे निसकर्स जो दिये गए है, वो क्या दिये गए है, कुछ mobile scale है, देखे, कुछ mobile scale है, तो scale और mobile का correlation नहीं है, तो हम इसको cut कर देंगे, सभी pen का calculator होना एक संभाव होना है, तो देखे, बहुत ही अच्छी statement यहाँ पर निकल लिए है и conclusion वाली, सभी pen का calculator होना एक संभावना है, देखे, pen और calculator के बीच में, संभावना है, यादि कि हो सकता है, कि क्या पता सारे पैन जो हो, आपके हो calculator हो, संभावना में अगर बात की जाती है, तो यह आपका यहां पर रुख जाता तो उस condition में यह गलत हो जाता बट संभावना वाली condition जो थी आपकी वो right हो जाती है ठीक है एक यहां पर था कि इन में से बिन बताना था आपको यहांनि कि capital letter में लिखे है यह small letter में लिखे है इन में से बिन क्या होगा तो दीके obviously बात है यह आपको जो लिखा हुआ है यही बिन बन जाएगा तो right answer यह हो जाएगा ठीक है भई तो आसर करते हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा अब यह आते हैं कुछ math के questions तो math के questions भी द होती है 100% होती है अब यहां पे इसको बेचा जा रहा है एक сх़ार एक सो बीस रुपे में और इसको बेचने पर जाएगा 14 बार 14 से 14 की 140 की मल्टिप्लाइ करेंगे तो 1960 आपका राइट आंसर बन जाएगा आसर करते हूं कि आपको समझ में आगे होगा इस टाइप की कहीं कुशन पहले में आपको करा चुका हूं यहाँ पर एक कुशन है देखे एज से ठीक है एज का कुशन था कुछ नजमा और लालीमा अज नजमा और लालीमा की परजेंट एज का रेश्यो दिरेक्ट था 3 to 4 यहाँ पर बोला जारा था चार साल बाद दोनों की आयू का जो योग है वो 29 है नजमा की वरतमान आयू नजमा की वरतमान आयू यहाँ पर आपको बतानी थी तो दीखे नजमा की जो वरतमान आयू है वो कैसे निकालेंगे वही चार साल बाद का सम दे रखा है दोनों की ए तो चार-चार साल दोनों से माइनस करेंगे कितिणा बाइमगा होगामा ऌंध पर्जम्तम करेंगे ऑड़ विश ने na नाइन येर आपका रहेट आंसर हो जाएगा ठीक है तो कोई डाउट नहीं है सिंपल है आसा गर्दों कि आपको समझ में भी आ रहा होगा नेक्स्ट आपका देखे एक कोशन था इस तरीके से किसी काम को ए बारा दिन में कर देता है भी पंदरा दिन में कर देता है यहाँ पर दिन में पांच उनिट वर्क करता है 60 को 15 से डिवाइड किया तो भी एक दिन में चार उनिट वर्क करता है तो 60 को आपने डिवाइड करके वर्क निकाल लिया अब बोला गया है कि ए पांच दिन तक वर्क करता है तो पांच उनिट वर्क एक दिन में करता है तो चार दिन मे आपका रैट आन्सर हो जाएगा तिक कौशन बड़ा सिंपल था बट यहां पर बहुत से बच्चे गलती क्या कर सकते हैं यहां पर यह बोल गया होगा कि एकेला उस कारिया को ठीक है यानि कि बोला गया कि एकेले ने चार दिन तक कार्या किया तो यहां पर सिर्फ एही कार्या तो दोनों को मिलाके 4 से multiply नहीं करेंगे बहुत से बच्चे यहां पर यह गल्थी कर सकते हैं तो जब बोला जाये कि दोनों ने मिलके 4 दिन तक कारे किया तो आप क्या करेंगे 5 और 4 9 9 की multiply 4 में करेंगे बट अगर यहां पर यहां पर यह नहीं बोला गया है कि दोनों ने मिलका रहाँ पर बोला गया कि A ने 4 दिन तक कारे किया तो सिर्फ अकीला ही 4 दिन तक कारे करेगा A फिर उसके बाद जो बचावा कारी होगा उसको करेगा B तो आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा नेक्स्ट आपका कोशन है कि A जो पाइप है वो किसी टंकी को 8 गंटे में बढ़ देता है B उसी टंकी को 12 गंटे में बढ़ देता है अब यहाँ पर कोशन में था कि B टंकी को भरने से पहले 2 गंटे पहले बंद कर दे जाता है तो यहाँ पर अब सोचने वाली यह बात है देखिए मैंने लिखा नहीं मैंने सोचा कि आपको तभी वैसी बतातूंगा यहाँ पे बोला गया था कि A जो है न वो दो गंटे पहले बंद कर दे जाता टंकी के भरने से तो जब A को दो गंटे पहले बंद कर दिया जाएगा तो उन दो गंटे में वर्क कोन करेगा उन दो गंटे में अकेला B वर्क करेगा तो B यहाँ पे हमने वोई LCM ले लिया A इतने गंटे वर्क देता B तो 24 आगया 24 को 8 से बाकिया 3 और 24 को बाकिया 12 से तो 2 तो यहाँ पे 2 यूनिट वर्क आगया तो उन लास्ट के 2 गंटे में किसी ने वर्क किया होगा क्योंकि यह तो 2 गंटे पहले छोड़ देता है जब टंकी भरने को आती है तो 2 गंटे पहले एक आग Penis चोड़ देता है तो इसका मतलब लास्ट के 2 गंटे में बी ने वर्क किया होगा तो B एक गंटे में दो युनिट वर्क तो दोनों मिलके 5 युनिट वर्क करते हैं तो 20 युनिट वर्क करो करने में चार आपका घंटे लग जाएंगे, दो घंटे इन्होंने लास्ट में वर्क किया था, मतलब की complete होने से पहले, बीने तो दो घंटे वो होगे, तो टोटल आपके यहाँ पर 6 आर्स लग जाएंगे, 6 घंटे आपके यहाँ लग जाएंगे, ठीक है, वर्क को complete होने में, तो आसा करता हूँ कि आपको यह कुशन भी समझ में आगा कोई डाउट नहीं है, इसमें भी, तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, चैप्टर की, देखिए चैप्टर गिने चुने हैं आपके, जो की बिल्कुल चेंज भी नहीं हो रहे हैं टाइम अड़ वर्क से, अभी आज कल में कोशन बताएं, साथ यह थर्ड सिप्ट के होंगे, क्योंकि मेरी एक बच्चे व्यरति धो, जो बात होी है ओ थर्ड सिप्ट और सपिंड से वाली सिप्ट के ही भी बात हुई है, फर्स्ट वालों से बात नहीं होई है, फर्स्ट के कुछ कोशन थे इसमें, बर यह पर जो टाइम अन वर्क के कोशन पूछे जा रहे पाइपन सिस्टन से भी एवरेज एज इसक्वार रूट और प्रोफिटन लोस ट्रिग्नोमेट्री और आपका मैंसुरेशन से भी आइधिंक कोशन्स पुछे जा रहे हैं और टाइम स्पीड डिस्टेंस एचिया पैल्सियम परसंटेज यह कुछ चेप्टर से आपके मैथ के जो बताये गए हैं बच्चों के द्वारा कि यह कुछन्स पुछ जा रहे हैं ऐसे रीजनिंग अगर बात कीज़े तो स्टेटमेंट कंक्लुजन इस लोग इस मिरर और वोटर इमेज भी आइधिंक है आपका पुछ जा रहा है जो वेंड डाइग्राम काउंटिंग फिगर तो आप किसी भी बच्चे से बात करेगा जो पेपर देखा था वो चेप्टर बता देता है बट कुशन्स नहीं बता पाता है तो यही कारण है कि मैं आपको यहं पर चैप्टर बता रहा हूं फंप सर्चक्र बैस क्रिंबोगैं तो आपको मिल जाएगा ठीक है वहाँ पे पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं अब यह पीडियाप में वहाँ पे अपलोड कर दूँगा और देखे दोस्तों जो मैं आपको बता रहा थे कि लाइब किलासी जल्दी लेके आने वाले हैं बहुत कुछ बड़ा करने वाले हैं आपके लिए सिर्फ ठीक है बहुत मतलब अच्छे तरीके से जितने भी फैकल्टी में लेके आने वाला हूँ वो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में एक्सपर्ट होगी मैं अपने से भी कहीं गुना अच्छे अच्छे टीचर लेके आने वाला हूँ ठीक है तो आप बिलकुल भी टेंशन फिरी रही है टेंशन मत लिजिए सभी सब्जेक्ट के सभी जितने भी इंडिया में ओल लेवल सारे एक्जाम होते हैं स्टेट लेवल और आपके ओल इंडिया लेवल गोर्मेंट एक्जाम उन सभी की प्रिप्रेशन हम कराएंगे पूरा दिन आपकी लाइव किलासी चलेगी तो टेंशन फिरी रही है आपको सभी कुछ मिलेगा ठीक है तो आसे करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी आपने लाइक शेयर तो करी देगा अगर नहीं किया तो कर दीजेगा वीडियो को देख लें बहुत बहुत दुनेवाद आपका दिन सुबो